हेलो फ्रेंड्स, आज मैं जो आपके साथ शेयर करूंगी ना वो है कटोरी ब्लाउज़ में बहुत ही इम्पोर्टेंट जो इसके जो ये होते हैं ना, थ्योरी पार्ट होते हैं ना, उसको क्लियर क्लियर करने वाली हूँ। तो इसके लिए जो है ना, इसके लिए size, shoulder, arm hole, neck और कटोरी की साइज़ ये मैंने ले ली है, क्योंकि एक कटोरी ब्लाउज़ को बनाने के लिए इन सारी चीज़ों का होना बहुत ज़रूरी होता है और सही मेज़रमेंट होना बहुत ज़रूरी है। चेस्ट की साइज़ मैंने यहाँ पे लिख दी है, शोल्डर, आर्म होल, नेक और कटोरी की साइज़। आर्म होल जो है उसको मुढ़ा भी बोला जाता है, तो इस चीज़ को आप देख लीजिए। और अगर आपको इसमें कोई प्रॉब्लम हो किसी चीज़ को समझने में ना, तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। जैसे शोल्डर है तो यहाँ पे मैं 28 चेस्ट के लिए जो हम शोल्डर लेने वाले हैं वो हम 5 इंच लेंगे, ठीक है। और मुढ़ा और या फिर आर्म होल जो भी आप कहेंगे तो ये 5 इंच, ठीक है। आर्म होल 5 इंच लेना है, मुढ़ा जो इसका है मतलब वही हुआ। और नेक जो हम यहाँ पे लेंगे वो हम लेंगे सवा दो इंच। तो इस तरीके से मैं सारे इंचेज में ही बताऊंगी, ध्यान से देखिएगा। और इसकी जो है कटोरी है वो फोर पॉइंट हाफ मतलब साढ़े चार इंच मैंने बताया था। तो साइज़ के अकॉर्डिंग कटोरी की साइज़ तो मैंने आपको इससे पहले वाली वीडियो गई थी, नहीं देखा है तो उसको जाके देख लीजिए। बस यहाँ पर मैं जो इन सारी चीज़ें इंचेज में बता रही हूँ, ध्यान से देखिएगा। चेस्ट है अट्ठाईस का मैंने बताया, अब हम तीस इंच पे आ जाते हैं। तीस इंच में भी आपको शोल्डर पाँच इंच ही रखना है, ठीक है। और ये जो है ना, ये टेबल में जो जो बनाऊंगी यहाँ पे ना, इसको आप स्क्रीनशॉट लेकर के रख लीजिएगा और इसी के अकॉर्डिंग आप कट करेंगे ना ब्लाउज़ की तो कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी जल्दी। हाँ, उसमें कुछ कुछ मेजरमेंट चेंज होती है। तो मुढ़ा भी यहाँ पे जो आर्म होल है वो हम यहाँ पे साढ़े पाँच लेंगे और नेक जो है वो फिर हम सवा दो इंच ही लेंगे। ये यहाँ पे ये बढ़ जाएगा लेकिन ये सेम रहेगा, ठीक है, सवा दो इंच ही रहेगा। और लेकिन इसकी कटोरी की जो साइज़ है वो यहाँ पे पौने पाँच इंच हो जाएगी, ठीक है। तो पौने पाँच, साढ़े चार हमने लिया अट्ठाईस चेस्ट के लिए, पौने पाँच हम लेंगे यहाँ पर तीस इंच के लिए। अब आ गए हम बत्तीस इंच में। बत्तीस इंच में फिर हम शोल्डर पाँच इंच भी आप ले सकते हैं यहाँ पर, लेकिन मैं यहाँ पे सवा पाँच इंच लूँगी, ठीक है। सवा पाँच इंच आपको यहाँ बत्तीस में शोल्डर लेना है और यहाँ पर जो है आर्म होल जो हम ले रहे हैं वो लेंगे हम पौने छः इंच। आर्म होल पौने छः इंच लेना है बत्तीस चेस्ट के लिए। और यहाँ पर जो हम नेक की विड्थ है वो फिर हम सवा दो इंच ही लेंगे। और यहाँ पर जो है कटोरी की साइज़ है वो पाँच इंच हो जाएगी यहाँ पे। तो यहाँ पे पाँच इंच हो गई। अब हम चौंतीस पे थर्टी फोर चेस्ट पे आ जाते हैं। थर्टी फोर चेस्ट पे जो है ना वो हम यहाँ पे फिर हम लेंगे यहाँ पे तो साढ़े पाँच हम लेंगे, ठीक है। साढ़े पाँच यहाँ पे शोल्डर लेंगे, आर्म होल जो है वो हम सिक्स इंच कर देंगे। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। और इसके बाद है कि यहाँ पर जो है ना हम फिर से जो नेक की विड्थ जो लेंगे ना वो हम यहाँ पे सवा दो इंच ही लेंगे। और यहाँ पर जो कटोरी की साइज़ है वो हम ले लेंगे सवा पाँच इंच।
तो इस तरीके से मैंने बताया है, कटोरी की साइज़ चेस्ट के अकॉर्डिंग मैंने वीडियो डाली है, फिर से बोलती हूँ, नहीं देखा है तो जाकर के आप मेरे चैनल पर जाकर के उस वीडियो को देखिए, उसको तो उसमें आपको कटोरी की साइज़ प्रॉपर उस पर भी मैंने बताई है और सेम चीज़ मैं यहाँ पे भी बता रही हूँ। और लेकिन यहाँ पे शोल्डर आर्म होल और नेक के साथ में। अभी यहाँ पे थर्टी सिक्स चेस्ट में हमने साढ़े पाँच इंच आपको लेना है शोल्डर, सिक्स पॉइंट फाइव में मतलब साढ़े छः इंच आपको लेना है आर्म होल। और यहाँ पर जो हम ले रहे हैं वो हम नेक जो ले रहे हैं वो सवा दो इंच पर ले रहे हैं, लेकिन यहाँ पे हम सवा ती, सवा दो इंच है, इसको हम अढ़ाई भी कर सकते हैं, लेकिन उसको मैं बाद में बताऊंगी। तो अढ़ाई हम इस, इसके मामले में कर सकते हैं, नेक की लेंथ पे डिपेंड करता है। नेक की जो मैं जो भी दे रही हूँ ना इसकी विड्थ, ये सारे चीज़ें जो है ना ये आपको नेक की लेंथ पे डिपेंड करता है कि नेक अगर ज़्यादा बड़ी लेनी हो तो सवा दो लेंगे, नेक की लेंथ आपको कम रखनी है तो आप अढ़ाई इंच लेंगे, ठीक है। तो अब आप सवा दो इंच नहीं लेकर के अढ़ाई इंच लेना है, मतलब टू एंड हाफ इंच लेना है, टू पॉइंट फाइव इंच लेना है, समझ में आ गया होगा आपको। तो ये चीज़ मैंने यहाँ पे बताया है, ये आपको जो करना है ये बत्तीस, चौंतीस और छत्तीस के लिए मैंने बताया है, लेकिन अट्ठाईस और तीस के लिए आपको सवा दो इंच ही लेना है। अभी यहाँ पर ये आ गए हम, अब छत्तीस में यहाँ पर नेक तो क्लियर कर दिया है, अब इसकी जो कटोरी की साइज़ है वो साढ़े पाँच इंच होगी। फिर अब आ जाते हैं अड़तीस चेस्ट पे, अड़तीस चेस्ट पे यहाँ पर जो है वहाँ पर फिर हम यहाँ पर जो हम ले रहे हैं ये शोल्डर वो फिर साढ़े पाँच ही लेंगे। और यहाँ पर जो मूढ़ा जो है, जो आर्महोल है वो हम यहाँ पे साढ़े छः इंच ही रखेंगे, वापस से वही छत्तीस चेस्ट का ही। और यहाँ पर जो हमने लिया है नेक की जो विड्थ है वो अढ़ाई इंच लेंगे। और यहाँ पर हम आ गए कटोरी की साइज़ में जो कि हम लेंगे पौने छः इंच। तो इसको पौने छः इंच कर दिया यहाँ पे क्योंकि अड़तीस चेस्ट है। अब चालीस चेस्ट के लिए आ जाते हैं। तो चालीस चेस्ट में जो हम यहाँ पे लेने वाले हैं उसमें जो है ना वो हम यहाँ पे फिर से फाइव पॉइंट फाइव यानी कि साढ़े पाँच इंच हमने शोल्डर लिया है। सिक्स पॉइंट आपको यहाँ पर जो है ना फाइव इंच हमने यहाँ पर फिर से इसकी आर्म होल ली है। टू पॉइंट फाइव इंच मतलब आपको यहाँ अढ़ाई इंच नेक की विड्थ और सिक्स इंच हमने इसकी कटोरी ली है। फोर्टी टू में भी में यहाँ पर आकर के साढ़े पाँच इंच हमने शोल्डर लिया है और यहाँ पर हम जो आर्म होल ले रहे हैं वो हम फिर वही साढ़े छः इंच लेंगे। यहाँ पे अढ़ाई इंच नेक लेंगे और सिक्स इंच जो है, लेकिन सिक्स सिक्स मतलब और नेक की जो हमने कटोरी की साइज़ जो उसके लिए है बयालीस के लिए है वो हमने सवा सवा छः इंच ली है। अब चौवालीस में आ जाते हैं साढ़े पाँच हम उसकी शोल्डर, साढ़े छः आर्म होल, फिर इसकी जो नेक की विड्थ ले साढ़े छः हमने लिया है और यहाँ पर जो नेक की जो विड्थ है वो फिर अढ़ाई इंच लेंगे और यहाँ पर हम साढ़े छः इंच कर देंगे कटोरी की साइज़। अब आ जाते हैं छियालीस चेस्ट, हमने पहले चौवालीस तक बताया था, अभी छियालीस और अड़तालीस में बता रही हूँ। तो उसमें भी आपको शोल्डर साढ़े पाँच लेना है, लेकिन पौन, पौ, मतलब पौने सात इंच आपको आर्म होल लेनी है और यहाँ पे अढ़ाई इंच आप नेक की विड्थ लेंगे और यहाँ पर जो है ना ये हम ले लेंगे पौने सात इंच हम यहाँ पे कटोरी की साइज़ लेंगे।
तो आप पौने सात भी कर सकते हैं, साढ़े छः भी कर सकते हैं। मैंने साढ़े छः ही रखा है, आप साढ़े छः भी रखिए, बट पौने सात कर सकते हैं इसको। अब अड़तालीस चेस्ट आते हैं तो यहाँ पर हमने कर दिया है पौने छः इंच इसकी शोल्डर, पौने सात इंच इसकी आर्म होल, और यहाँ पर जो है वो हमने तीन इंच हमने ले ली है नेक की विड्थ, और यहाँ पर इसको आप तीन इंच कर सकते हैं छियालीस को भी और चौवालीस को भी आप तीन इंच नेक की विड्थ कर सकते हैं यहाँ पर, क्योंकि यहाँ और यहाँ आप बयालीस को भी कर सकते हैं, क्योंकि बयालीस जो है ना, बयालीस चौवालीस छियालीस ये चेस्ट बहुत बड़ी हो जाती है, तो इसके नेक की विड्थ आप लेंथ की, ने, नेक की जो लेंथ पर आपको डिपेंड करता है, लेंथ अगर ज़्यादा है तो फिर आप अढ़ाई इंच रखेंगे, कम है तो तीन इंच करेंगे। अब यहाँ पर इसकी कटोरी आ जाते हैं तो कटोरी यहाँ पर हमें जो लेना है वो पौने सात इंच पे कटोरी पौने सात इंच की कटेगी अड़तालीस चेस्ट के लिए। तो इस तरीके से मैंने पूरी जो टेबल समझाई है, इस चार्ट को समझाया है। चार्ट का आपने स्क्रीनशॉट लेकर के रख लीजिए, इसके अकॉर्डिंग करेंगे तो कोई प्रॉब्लम आपको नहीं आने वाली है। इस तरीके से आप जब पूरी चेस्ट के अकॉर्डिंग आप शोल्डर, आर्म होल, नेक और कटोरी की साइज़ लेंगे। तो इस तरीके से फ्रेंड यहाँ पर सब कुछ मैंने बहुत ही क्लियरली समझाया है। फिर भी कोई डाउट हो तो आप मेरे कमेंट बॉक्स में आके कमेंट करेंगे। नेक के बारे में मैंने बता दिया है कि लेंथ पे डिपेंड करता है, लेंथ अगर ज़्यादा है तो अढ़ाई इंच और कम है तो आपको यहाँ पे सवा दो इंच आपको लेना है। नेक की लेंथ अगर कम है, ज़्यादा है तो बत्तीस, चौंतीस, छत्तीस की, और अगर लेंथ, लेंथ कम है तो आपको अढ़ाई इंच लेनी है। अब आ जाते हैं बयालीस, चौवालीस और छियालीस में, में भी वही चीज़ आपको करना है कि अगर नेक की लेंथ अगर ज़्यादा है तो अढ़ाई इंच और कम है तो तीन इंच। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पे इसे बत्तीस, चौंतीस, छत्तीस को भी समझाया है, बयालीस और चौवालीस, छियालीस को भी बताया है। तो ये पूरी टेबल है। ये वीडियो मेरी पसंद आई हो फ्रेंड तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को क्लिक कर दीजिए आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए। बेल के आइकन को क्लिक करके रखेंगे तो आपको कोई भी मेरी वीडियो जाएगी, जो भी इस तरीके की हेल्पफुल वीडियो जाती है उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी और आप उसके अकॉर्डिंग अपनी कटिंग में बहुत सुधार कर सकते हैं। तो मेरी वीडियो आपको कैसी लगी है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, कितनी हेल्पफुल होती है मेरी वीडियो ये भी कमेंट करके आप लोग ज़रूर बताइएगा। तो नेक की विड्थ, विड्थ भी बताई मैंने, आर्म होल भी है आपको, ये, ये भी है, चेस्ट के अकॉर्डिंग चेंज होता जाता है, शोल्डर भी चेंज होता है, चेस्ट के अकॉर्डिंग सब ये चेंज होते हैं। हाँ, कुछ ऐसे प्रॉब्लम जब ब्लाउज़ में आते हैं तो उसके अकॉर्डिंग आर्म होल और हम शोल्डर में भी कुछ चेंजेस लाते हैं, जिसके लिए ये बाद की बात है। अभी आप बिगनर्स हैं तो आप इस चीज़ को समझ के पहले इतने ही चार्ट को आप क्लियर रखिए, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और ये बहुत ही हेल्पफुल रहेगी आपकी कटिंग के लिए। तो चलिए फ्रेंड नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं।